हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? और कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको बताया था SAP SAP course के बारे में। तो आप लोगों में से कई लोगों ने मुझे कमेंट किया कि सर इसके बारे में और डिटेल में हमें बताइए कि एक्चुअल में ये SAP course क्या होता है और हम कहाँ से कर सकते हैं, क्या कॉस्ट आती है, क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो मैंने इसके ऊपर सोचा एक पूरा डिटेल में वीडियो क्यों ना बनाया जाए, तो ये वीडियो है इसी के बारे में और ऐसे ही मज़ेदार videos CA Mitra24 पर आते रहते हैं। चलते हैं वीडियो की तरफ। तो देखिए फ्रेंड्स, SAP जैसे टैली होता है ना कि टैली में हम लोग क्या करते हैं, बेसिकली टैली होता है accounting का सॉफ्टवेयर। SAP ऐसा नहीं होता है। SAP में अलग-अलग मॉड्यूल होते हैं और आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से उसको परस्यू कर सकते हैं। अलग-अलग, जैसे अगर मैं बात करूं करीब 10-12 अलग-अलग मॉड्यूल होते हैं, जिसमें सबसे फेमस होता है फीको, SAP SAP फीको। ये होता है बेसिकली अकाउंट एंड फाइनेंस से रिलेटेड। इसके अलावा अलग-अलग, अ, मॉड्यूल होते हैं। अगर मैं बात करूं तो एक होता है एमएम करके, जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट का होता है। दूसरा होता है एसडी, जो सेल्स मार्केटिंग का होता है। उसके अलावा पीपी मॉडल होता है, क्यूएम करके होता है, ह्यूमन रिसोर्स का होता है, और सप्लाई चेन के अलावा लॉजिस्टिक के बारे में अलग मॉड्यूल होता है। तो जैसा आपका इंटरेस्ट है वैसा आप इसको परस्यू कर सकते हो। लेकिन जो सबसे फेमस होता है वो होता है फीको, एफ आई सी ओ, जो होता है अकाउंट एंड फाइनेंस का। क्योंकि अगर आपने टैली कर रखा है, आप, आपको accounting की अच्छी नॉलेज है, तो आप एक लेवल आगे जाके इसको परस्यू कर सकते हो। उसके बाद आपको accounting की फील्ड की काफ़ी अच्छी जॉब मिल सकती है। इवन जो स्टार्टिंग पैकेज भी होता है ना, वो, वो भी 4 टू 5 लाख होता है। तो इसकी काफ़ी हैवी डिमांड होती है। इसके अलावा जो दूसरे नंबर पर आता है तो सेल्स मार्केटिंग आप कह सकते हो, उसकी काफ़ी हैवी डिमांड रहती है। और तीसरे नंबर पर आप कह सकते हो आता है सप्लाई चेन मैनेजमेंट एंड जो कस्टमर रिलेशनशिप होता है वो, और चौथे पर आप रख सकते हो ह्यूमन रिसोर्स। तो ये चार SAP मॉड्यूल हैं जो काफ़ी फेमस हैं, जिसमें आप अपना करियर बना सकते हो। इसके अलावा भी छोटे-मोटे कई मॉड्यूल्स होते हैं, जैसे, अ, एक आपका कंप्यूटर साइंस होता है, और आपका एक मेंटेनेंस मैनेजमेंट होता है, और इंजीनियरिंग डिग्री टाइप का होता है। वो उतने, अ, मतलब, अ, फेमस नहीं है, या आप कह सकते हो उतना यूजफुल नहीं होते हैं। हालांकि उनकी भी अपनी अलग डिमांड होती है, लेकिन जो चार मैंने बनाए हैं इसकी अच्छी डिमांड होती है मार्केट में और एक अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी होती है। तो अगर आप accounting फील्ड के हैं तो आप SAP फीको के लिए जा सकते हो, ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि हम इस कोर्स को कहाँ से करें। तो देखिए, दो तरह के मॉडल होते हैं। एक होते हैं वो इंस्टीट्यूट जिनको SAP खुद ऑथराइज करता है, और दूसरे वो इंस्टीट्यूट होते हैं जो SAP के थ्रू ऑथराइज्ड नहीं होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वो इंस्टीट्यूट जो SAP के थ्रू ऑथराइज्ड होते हैं। देखिए, ये जो sap ऑथराइज्ड होते हैं ना, ये इंस्टीट्यूट जो होते हैं, इनका जो सर्टिफिकेट होता है ये ग्लोबली पूरे वर्ल्ड में रिकॉग्नाइज्ड होता है। अच्छा, sap ऐसे ही किसी भी इंस्टीट्यूट को उठा के जो है ऑथराइज नहीं करता है। sap के अपने स्टैंडर्ड्स होते हैं भाई, उनकी टीम पूरी आती है, वो ये देखते हैं कि भाई ट्रेनर कैसे हैं, टीचर की कितनी नॉलेज है, क्या क्वालिफिकेशन है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, वो कहाँ पर है, ठीक है, जो ट्रेनिंग मॉड्यूल वो देना देने वाले हैं उनको देने के लिए एक क्वालिफाइड ट्रेनर है भी कि नहीं है। तब जब उनके सारे पैरामीटर्स आप फुलफिल करते हो तब जाके sap आपको ऑथराइज करता है ट्रेनिंग प्रोवाइड करने के लिए। तो इसीलिए आप देखो जो sap ऑथराइज्ड होते हैं ना इंस्टीट्यूट, उनकी जो कॉस्ट होती है ना, फीस, जो फीस होती है वो करीब ढाई लाख से लेकर चार पाँच लाख तक भी होती है। लेकिन अगर आप यहाँ से करते हो तो आपके पास मतलब गारंटीड जॉब होती है, because ये जो सर्टिफिकेट आपको मिलता है ये पूरे वर्ल्ड में रिकॉग्नाइज्ड होता है। आप वर्ल्ड में कहीं भी जाओगे जॉब के लिए तो ये सर्टिफिकेट आपका सफिशिएंट होता है, because ये sap ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट होते हैं। अब दूसरा सवाल ये उठता है, सर जो sap ऑथराइज्ड नहीं होते हैं तो क्या हम वहां से ना करें? ऐसा नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है कि जो sap की ऑथराइज्ड नहीं है इंस्टीट्यूट, वहां पर आपको अच्छी ट्रेनिंग, अच्छी नॉलेज मिल जाती है। तो अगर आपने किसी ऐसे इंस्टीट्यूट से किया है जो sap से ऑथराइज नहीं है, इसका इसका मतलब ये नहीं कि आपको जॉब नहीं मिलेगी, स्टिल आपको अच्छी जॉब मिल सकती है। उसके सर्टिफिकेट इंडिया में प्रॉपर वही इंपॉर्टेंस रखते हैं जो sap ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट वाला रखता है। बट हाँ, जो sap ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट से आप सर्टिफिकेट लोगे कहीं ना कहीं उसका वेटेज ज्यादा होगा। बट इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि जो sap ऑथराइज्ड नहीं है वहां से आप नहीं कर सकते। दूसरा, यहाँ की फीस थोड़ी कम होती है। आप यहाँ पे thirty thousand, forty thousand, fifty thousand इतनी फीस होती है जब आप किसी नॉन ऑथराइज्ड SAP इंस्टीट्यूट से करते हो कोर्स। तो आप दोनों से ही कर सकते हो और दोनों को ही करने के बाद आपके पास अच्छी जॉब होगी। इवन कई बार ऐसा भी होता है कि एक कैंडिडेट है जिसने sap ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट से कोर्स किया है, उसके पास कम अच्छी जॉब होती है, बट एक बंदे ने sap नॉन ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट से किया है, उसके पास अच्छी जॉब होती है। तो ऐसा भी होता है। तो अब ये दो अलग-अलग आपको मॉडल पता चल गए, एक होते हैं sap ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट, एक होते हैं नॉन sap ऑथराइज्ड। यहाँ पर आपकी जो फीस होती है दो लाख, तीन, चार लाख तक भी हो सकती है। और जो नॉन sap ऑथराइज्ड होते हैं उनकी फीस अराउंड जो है आप कह सकते हो कि बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार। तो ये तो हो गया मॉडल की बात कि भाई एक होता है sap ऑथराइज्ड, एक होते हैं नॉर्मल। अब मैं आपको एज अ सजेशन मैं आपको कुछ इंस्टीट्यूट के नाम बता देता हूँ, वहां से आप सीख सकते हो, वो एक रिकॉग्नाइज्ड है।
तो अगर मैं बात करूं तो पहले नंबर पर आपका SIPL institute है, ये sap ऑथराइज्ड है, आप यहाँ से कर सकते हो, का, काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट है। आपको क्या करना है, गूगल पे जाके SIPL institute type करना है और ये देखना है कि आपकी सिटी में उसकी ब्रांच है या नहीं है। तो SIPL एक अच्छा ऑप्शन है। दूसरा जो अच्छा ऑप्शन मैं आपको बताऊं तो वो आप कह सकते हो ICA। ICA जो इंस्टीट्यूट है वहाँ पे आप टाइप कर सकते हो गूगल पे ICA SAP courses, तो वो भी आप चेक कर सकते हो कि वो आपकी सिटी में वो इंस्टीट्यूट है कि नहीं है। वैसे ICA की ब्रांचेस और मतलब लगभग सारे ही शहरों में हैं, तो ये तो दूसरा हो गया। एंड तीसरा अगर मैं बात करूं तो हेनरी हार्विन, नाम आप नोट कर लीजिएगा, मैं यहाँ पे लोगो भी लगा दूंगा, हेनरी हार्विन, ये बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है। यहाँ पर आपको sap के सारे मॉड्यूल मिल जाएंगे, जितने मॉड्यूल sap के होते हैं वो सारे होते हैं। ये ए, मतलब जो N S, N S D C से अप्रूव्ड है, M S M E approved है और ये sap से भी ऑथराइज्ड है। ये काफ़ी अच्छा इंस्टीट्यूट है। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो दूसरे, इसके अलावा ये तीन हो गए, एक आपका SIPL, ICA और एक आपका हार्विन हेनरी। उसके अलावा अगर मैं बात करूं तो sap मंत्रा ट्रेनिंग, आप नोट करते चले जाइए, sap मंत्रा ट्रेनिंग, इनकी भी ब्रांचेस ऑलमोस्ट हर सिटी में है, तो आप वहां से कर सकते हो। उसके अलावा विक्टोरिया यूनिवर्सिटी है, आप वहां से कर सकते हो। ऑनलाइन अगर आप करना चाहते हो तो गुरु नाइन्टी नाइन डॉट कॉम है, वहाँ से आप इसको परस्यू कर सकते हो। और एटॉस इंडिया एक इंस्टीट्यूट है, आप वहाँ से कर सकते हो। और इसके अलावा आप V A C S SAP education करके है, वैक्स एंड sap एजुकेशन है, वहाँ से आप कर सकते हो। और इसके बाद आपका एस एम ई क्लैप्स है, वहाँ से आप कर सकते हो। तो ये सात आठ जो टॉप है, जहाँ मतलब जो टॉप इंस्टीट्यूट है इंडिया के, जहाँ से आप परस्यू कर सकते हो, उनके मैंने आपको नाम बता दिए हैं। बाकी देखिए, आप अपने सिटी में आप गूगल कर सकते हो, आप आजकल यूट्यूब है, आप वो कर सकते हो, तो आपको अपने सिटी के हिसाब से बेस्ट इंस्टीट्यूट मिल जाएंगे। मैंने आपको बता दिया, एक होता है sap ऑथराइज्ड, एक होता है नॉन, नॉन sap ऑथराइज्ड। इनकी फीस दो तीन चार लाख तक भी हो सकती है और नॉर्मल इंस्टीट्यूट की बीस तीस हज़ार पैंतीस चालीस हज़ार। तो आप अब आपको ये डिसाइड करना है कि आप कहाँ से परस्यू करना चाहते हो एंड आप जहाँ से भी आप करना चाह करने जा रहे हो वहाँ पर क्या कैंपस प्लेसमेंट की गारंटी है। पहले बात तो मैं बता दूं, इस स्कैम से आप दूर रहिएगा कि हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट गारंटी, कोई हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट गारंटी नहीं होती है। वो लोग ऐसे ऐसे आपको मतलब जॉब ऑफर देंगे ना कि आप उनको वैसे ही मना कर दोगे, तो वो आप फिर वो कहेंगे देखिए हमने तो आपको जॉब दिया था, आपने ही नहीं लिया, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी कहीं नहीं होती है। आप इतना कर सकते हो कि उस इंस्टीट्यूट से जो लोग पढ़ के निकले हुए हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, उनसे कांटेक्ट करिए, उनसे पूछिए कि वो कहाँ कहाँ मतलब उनको प्लेसमेंट मिल रखा है, कहाँ पर उन्होंने जॉब किया हुआ है, उनसे आप बात कर सकते हो, तो आपको एक बेटर आइडिया हो जाएगा। हर शहर में अपने अच्छे इंस्टीट्यूट होते हैं, आप गूगल कर सकते हो। मैंने आपको बेसिक बता दिया, एक sap ऑथराइज्ड होता है, वहां से आप करोगे डेफिनेटली आपके पास एक एज होगा। आप ऑनलाइन काम कर सकते हो, आप अक्रॉस द ग्लोब जाके जॉब सर्च कर सकते हो।
अगर आप नॉन sap ऑथराइज से करोगे तो इंडिया में तो आपको प्रॉपर मतलब जॉब मिल जाएगी, हो सकता है इंडिया के बाहर अगर कोई अपॉर्चुनिटी आए तो उसके लिए आप एलिजिबल ना हो, बिकॉज आपके पास सर्टिफिकेशन तो होगा नहीं। तो ये एक बेसिक क्राइटेरिया है। बाकी मैंने बता दिया चार मॉड्यूल काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं sap के लिए, फीको और आपका sales marketing, customer relationship and human resource. तो जो भी आपका इंटरेस्ट है उसमें आप परस्यू कर सकते हो। कैसा लगा ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं ऐसे ही videos लाने की कोशिश करता रहता हूँ। और नीचे जो रेड बटन है सब्सक्राइब का, उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। मेरे चे-, videos को दूसरों तक ज़रूर शेयर करिए। और अभी रिसेंट में हमने थर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किए हैं, इसके लिए मैं आप सब लोगों को थैंक्स कहना चाहूँगा। मिलते हैं अगले नॉलेजेबल वीडियो में।